गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे, अध्ययन करेंगे। आज की क्लास में हम अध्ययन करेंगे Chapter 3 का, ठीक है। Chapter 3 हमारा है लोकतंत्र और विविधता, ठीक है। क्या नाम है चैप्टर नेम? चैप्टर नेम है लोकतंत्र और विविधता, ठीक है। इसका हम Part 1 इसमें पढ़ेंगे और हमने पहले बेसिक जो बुक से कंप्लीट किया था, ठीक है, क्योंकि पूरा, जो पूरी बुक अगर हम पढ़ेंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा और वीडियो भी ज़्यादा मिनट के बनेंगे, इस वजह से अब हम केवल शॉर्टली केवल क्वेश्चन क्वेश्चन ही करवा रहे हैं। तो चलिए इसमें भी, इस चैप्टर में भी आपको केवल क्वेश्चन क्वेश्चन ही मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए हम क्वेश्चन पे चलते हैं और अध्ययन करते हैं लोकतंत्र और विविधता के बारे में, मतलब किस प्रकार से लोकतंत्र होता है, लोकतंत्र का निर्माण होता है, क्या होता है लोकतंत्र में और उसमें विविधताएं किस प्रकार की होती हैं, कैसी विविधता होती है उसमें, क्यों, क्या कारण है कि सामाजिक विभिन्नताएं आ जाती हैं, सामाजिक जो विभाजन हो जाता है, इसका मेन कई कारण होते हैं। लेकिन हमें वही चीज़ पढ़ना है कि किस प्रकार से जो लोग आपस में भेदभाव करने लगते हैं एक दूसरे से और एक दूसरे से विविध हो जाते हैं, किसी भिन्न प्रकार से हो जाते हैं, ऐसा क्यों होता है, उनकी मानसिक सोच ऐसी होती क्यों है, ठीक है। तो उन सब के बारे में हम इसमें चर्चा करेंगे क्वेश्चन के माध्यम से। तो चलिए चलते हैं अपनी क्लास पर और अध्ययन करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो है उसको हम पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन बोला गया है कि सामाजिक विभाजनों की राजनीति के परिणाम तय करने वाले तीन कारकों की चर्चा करें, ठीक है। सामाजिक विभाजनों की राजनीति के परिणाम तय करने वाले तीन कारकों की चर्चा करें, ठीक है। तो अगर हम राजनीति के परिणाम तय करें, ठीक है, तो उनके तीन कारक के बारे में चर्चा करें तो देखिए कोई भी अगर लोकतांत्रिक देश होता है तो सबसे अधिक वहाँ पे राजनीतिक दल जो होता है वो अधिक मत प्राप्त करने के प्रयास करते हैं। किसी भी लोकतांत्रिक देश में राजनीतिक जो दल होते हैं वही सबसे अधिक मत प्राप्त करने के लिए क्या करते हैं, प्रयास करते हैं, ताकि उन वो क्या कर सके, चुनाव को जीते जा सके, मतलब जीत सके उनको, या उनके द्वारा चुनाव को जीता जा सके। वो अधिक से अधिक मतदाताओं को प्रभावित करने का भी प्रयास करते हैं ताकि वह उन्हें अधिक से अधिक मत दे, और इसके लिए वो जनता से कई प्रकार के वायदे भी करते हैं, ठीक है। वादे करते कैसे हैं? देखिए वादे का अर्थ होता है, इसका अर्थ होता है जब वो वायदे करते हैं तो, परंतु इसका अर्थ यह नहीं है कि इस प्रकार का इस प्रकार का सभी सामाजिक समूह अलग-अलग समुदायों से संबंध रखते हैं तथा यह दृष्टिकोण समाज में सामंजस्य बिठाने में काफ़ी मुश्किल होता है। ठीक है, परंतु अगर लोग इन पहचानों को अलग-अलग दृष्टिकोण से नहीं देखते तथा इसे देश का ही एक हिस्सा समझते हैं तो इस प्रकार का विभाजन खतरनाक नहीं है, बल्कि समाज के लिए अच्छा है। लेकिन अगर लोग क्या करते हैं, इन पहचानों को अलग-अलग ना देख करके इसे देश का ही एक हिस्सा मानते हैं, एक हिस्सा समझते हैं, तो ये देश की ये जो विभाजन है ये खतरनाक नहीं है, बल्कि समाज के लिए अच्छा है। इससे समाज से भी कमजोर वर्गों को हमारी सामाजिक व्यवस्था में प्रतिनिधित्व मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से अगर देखें तो हम पहली अगर बात करें तो सबसे पहला जो कारण देखते हैं, सबसे पहला कारण अगर टॉपिक देखेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखा हुआ है नेताओं का सामाजिक विभाजन को प्रयोग करने का ढंग। ठीक है, नेताओं का सामाजिक विभाजन को प्रयोग करने का ढंग। दूसरा महत्वपूर्ण कारक अथवा सामाजिक विभाजन की राजनीति का परिणाम यह है कि किस प्रकार हमारे नेता अलग-अलग सामाजिक समूहों की मांगों को उठाते हैं। अगर मांगों को शांतिपूर्ण ढंग से उठाया जाए और समूहों की मांगों को भी महत्व दिया जाए तो यह समाज के लिए लाभकारी होगा। परंतु अगर नेता और समूहों की मांगों को दबाकर अपने समूहों की मांगें उठाएंगे तो समाज संघर्ष की तरफ भी मुड़ जाएगा, ये भी हो सकता है। ठीक है, पे तीसरे पॉइंट की बात करें सरकार के रुख की, सरकार का रुख किस तरह का होगा इसमें, तो देखिए इसमें जो महत्वपूर्ण होता है कारक, वो तीसरा कारक होता है सरकार का रुख। सरकार का रुख किस प्रकार से होता है, इन मांगों के प्रति जो सरकार का रुख होता है, अगर सरकार सभी समूहों के साथ सत्ता की साझेदारी करने के प्रयास करेगी, यहाँ तक कि अल्पसंख्यकों के साथ भी, तो सामाजिक विभाजन देश के लिए कोई खतरा नहीं होगी। मतलब सरकार अगर चाहे तो सभी समूहों को बराबर की साझेदारी दे। ठीक है, अगर यहाँ पे अल्पसंख्यकों के साथ और बाकी लोगों के साथ, मतलब जितने भी समाज में वर्ग हैं सभी के साथ भेदभाव ना करके वो समानता का व्यवहार करे तो सामाजिक विभाजन देश के लिए कोई खतरा नहीं होगा। परंतु अगर सरकार इन मांगों को दबाने का प्रयास करेगी तो यह दबाव डाली एकता की तरफ बढ़ेगा, परंतु बाद में ये विभाजन बन जाएगा। इस प्रकार बहुसमुदायी समाज में सामाजिक विभाजन की राजनीति के परिणामों को खतरा नहीं समझना चाहिए। अगर इन कारकों को ध्यान में रखा जाए तो ये देश के लिए लाभकारी भी सिद्ध हो सकते हैं। मतलब सामाजिक विभाजन खतरा भी हो सकता है और खतरा नहीं भी हो सकता है, ये समाज के लिए लाभकारी भी हो सकता है। लेकिन वो उन लोगों पे डिपेंड करता है कि वो कैसा समझते हैं, किस प्रकार से वो सोचते हैं, ठीक है। तो चलिए, किसी के जो माइंड होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, मतलब उससे अगर कुछ भी लोग कहते हैं सामाजिक विभाजन की वजह से या किस तरह किसी भी तरह से, तो वो जो लोग होते हैं, जो समझदार लोग होते हैं, वो इन, उनके बहकावे में नहीं आते हैं। और जो कुछ लोग जो समझदार नहीं होते हैं, वो तुरंत अगर कोई दूसरी बात या कोई भी उसे समझाने का प्रयास करता है या कुछ भी कहता है उससे, तो वो बच्चे भटक जाते हैं, ठीक है। तो मतलब लोग भटक जाते हैं। तो इस तरह से भी ये जो है, तो वहाँ पे ये जो विभाजन हो जाता है, मतलब इस तरह से जब कोई आपको इस तरह से करेगा, समझाता है कुछ और आप उसकी समझ आ जाते हो समझाने पे, तो ये खतरा भी बन जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये खतरा भी है और क्या है, मतलब लाभकारी भी है। अब आपको ये वो करना है कि आपको क्या लेना है, खतरा लेना है या लाभ उठाना है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। तो दूसरा क्वेश्चन हमारा है, दूसरे क्वेश्चन में बोला गया है कि सामाजिक अंतर कब और कैसे सामाजिक विभाजनों का रूप ले लेते हैं। जो सामाजिक में, समाज में जो अंतर किए जाते हैं, जो सामाजिक अंतर हैं, वो कब और कैसे सामाजिक विभाजनों का रूप लेते हैं। तो देखिए, प्रत्येक सामाजिक अंतर सामाजिक विभाजन का रूप नहीं ले सकता। जो प्रत्येक सामाजिक अंतर है वो सामाजिक विभाजन का रूप नहीं ले सकता। सामाजिक अंतर का अर्थ है कि किसी समूह में कुछ आधारों पर अंतर, जैसे कि प्रजाति, धर्म, जाति, रंग, भाषा, ठीक है। इन जो अंतर होते हैं सभी में ये अंतर होते हैं। किसी की मतलब जाति में अंतर होता है, किसी के धर्म में अंतर होता है, और किसी की जाति में अंतर होता है, किसी के रंग में अंतर होता है, कोई गोरा होता है तो कोई काला होता है, किसी की भाषा में अंतर होता है, कोई हिंदी बोलता है, कोई उर्दू बोलता है, और कोई मतलब हिंदी, उर्दू, तमिल, इस प्रकार से संस्कृत और इसी तरह से इंग्लिश, इस तरह से भाषाएँ बोलता है। तो इसमें सामाजिक मतलब भाषा का भी अंतर होता है। ये सारे अंतर सामाजिक अंतर कहलाते हैं। देखिए, जब यहाँ पे लिखा हुआ है कि जब कुछ सामाजिक अंतर कुछ और सामाजिक अंतरों के सेट के हाथ मिला लेते हैं, जब कुछ और सामाजिक अंतर जो अंतर सामाजिक अंतरों के सेट से हाथ मिला लेते हैं, कुछ और सामाजिक अंतर भी उन उसके साथ सामाजिक अंतर के साथ सेट से हाथ मिला लेते हैं, तो यह सामाजिक विभाजन बन जाते हैं। जब कई सारे सामाजिक अंतर एक दूसरे सामाजिक अंतर से हाथ मिला लेते हैं तो यही रूप ले लेते हैं सामाजिक विभाजन का। इसका अर्थ यह है कि जब कुछ सामाजिक अंतर एक दूसरे से मिल जाते हैं तो यह सामाजिक बन जाते हैं। जब कुछ सामाजिक अंतर एक दूसरे से मिल जाते हैं तो यह सामाजिक बन जाते हैं। यहाँ पर हम यहाँ पर हम अमेरिका के गोरों और अश्वेतों, ठीक है, मतलब कि काले लोग, मतलब जिसे बोलते हैं काले नहीं बोलते, लेकिन अश्वेतों का मतलब होता है कि गोरे बिल्कुल सफ़ेद होते हैं, अश्वेत का मतलब होता है कि जो सांवले रंग के लोग हों, ठीक है। तो गोरे तथा अश्वेतों के उदाहरण ले सकते हैं। इन दोनों समूहों में एकमात्र अंतर प्रजाति का है, वो गोरी और तथा काली नस्ल में संबंध रखते हैं। यह एक सामाजिक अंतर है का सेट इस सेट से मिल जाता है। जैसे कि काले लोग निर्धन तथा बेघर हैं तो यह सामाजिक विभाजन बन जाता है, ठीक है। अगर काले लोग निर्धन और बेघर हैं तो ये क्या बन जाता है, सामाजिक विभाजन भी बन जाता है। इससे दोनों समुदायों में एक भावना आती है कि वह क्या हैं, अलग अलग हैं, मतलब वो गोरे हैं, वो काले हैं, और काले लोग जो हैं वो क्या हैं, निर्धन और बेघर भी हैं। तो उनमें से एक सामाजिक विभाजन की भावना जो होती है वो भर जाती है कि वो क्या हैं, अलग अलग हैं, जबकि ऐसा नहीं सोचना है चाहिए, सभी लोग क्या हैं, एक समान। यहीं पे अगर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, फोर्थ नंबर क्वेश्चन हमारा है। क्वेश्चन में कहा गया है कि सामाजिक अंतर गहरे सामाजिक विभाजन और तनावों की स्थिति पैदा करते हैं। फिर खाली स्थान इनको हमको पूरा करना है। सामाजिक अंतर सामान्य तौर पर टकराव की स्थिति स्थिति तक नहीं जाते, ठीक है। सामाजिक अंतर समान तौर पर टकराव की स्थिति तक नहीं जाते। अगर इसमें हम आंसर की बात करेंगे तो ओवरलैपिंग सामाजिक अंतर, ओवरलैपिंग सामाजिक अंतर गहरे सामाजिक विभाजन तनावों की स्थिति पैदा करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो भरेंगे वो भर देंगे ओवरलैपिंग, ठीक है। दूसरी चीज यहाँ पे जो भरेंगे वो भर देंगे क्रॉस कटिंग। क्या भर देंगे, क्रॉस कटिंग। क्रॉस कटिंग सामाजिक अंतर सामान्य तौर पर टकराव की स्थिति तक नहीं जाते हैं। जो ओवरलैपिंग होते हैं, ओवरलैपिंग सामाजिक अंतर गहरे सामाजिक विभाजन और तनावों की स्थिति पैदा करते हैं, और क्रॉस कटिंग सामाजिक अंतर समान तौर पर टकराव की स्थिति तक नहीं जाते हैं।
देखिए, अगर यहीं पे पहले क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर हमारा क्या है, इसे कहा गया है क्या राजनीतिक दलों व सामाजिक विभाजनों का मेल विस्फोटक होता है। अब ये हमारे जो क्वेश्चन है ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी होंगे। इसमें आपसे आपकी भावनाओं को पूछा गया है, इसमें आपसे पूछा गया है क्या राजनीतिक दो दल होते हैं, सामाजिक विभाजनों का अगर मेल हो जाए तो क्या ये विस्फोटक का काम करेंगे, क्या ये विस्फोटक होंगे। तो देख लेते हैं। देखिए, राजनीतिक और जब सामाजिक आपस में मिलेंगे तो ये खतरनाक और विस्फोटक होता है, क्योंकि जब कोई राजनीति करने लगता है तो वहीं पे सामाजिक विभाजन उत्पन्न होता है, ठीक है। जो मतलब सामाजिक विभाजन होता है, लेकिन अगर वहाँ पे कोई राजनीति का खेल खेलने लगे, ठीक है, तो वो और उसमें क्या करता है, उसे खतरनाक और विस्फोटक बना देता है। अगर राजनीति उसमें शामिल हुई तो वो उसको और ही उकसाएगा राजनीति के माध्यम से, और वो जो होगा वो क्या होगा, अपने मार्ग से भटक करके एक खतरनाक और एक विस्फोटक की तरह हो जाता है, ठीक है। कोई भी हो, ठीक है, अगर कोई है मतलब कोई भी है समाज में, वर्ग है, कोई भी है, ठीक है, वो लोग हैं, अगर किसी ने वहाँ पे राजनीतिक खेल चालू कर दिया, मतलब राजनीति के माध्यम से उसे समझाने लगे या राजनीति के माध्यम से उसे करने लगे, समझाने लगे, तो वहाँ पर वो जो होगा वो बिल्कुल खतरनाक और विस्फोटक का ही कार्य करेगा, ठीक है। मतलब कि वहाँ पे एक तनाव की और एक स्थिति जो उत्पन्न होगी उससे जो होगा ना तो उस वर्ग का लाभ होगा और ना ही किसी प्रकार से उस राजनीतिक दल का, ठीक है। तो राजनीतिक दल का तो हमारा लाभ हो सकता है, लेकिन किसी भी तरह से उस सामाजिक वर्ग का लाभ नहीं हो सकता है। इसलिए हमें राजनीतिक दलों के बहकावे में नहीं आना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे हम क्वेश्चन भी चेक कर लेते हैं। तो देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है राजनीतिक और सामाजिक विभाजनों का मेल बहुत खतरनाक और विस्फोटक होता है। लोकतंत्र में विभिन्न राजनीतिक दलों के बीच टकराव पैदा हो जाता है। इस टकराव के कारण कोई भी समाज फूट का शिकार बन जाता है। देखिए, जब जैसे हम ही और आप ही हैं, मान लीजिए कोई हमें किसी प्रकार की बातें सिखाते रहे, सिखाता रहे, भरता रहे, ठीक है, तो इस तरह से वो माइंड जो होगा वो क्या होगा हमारा, मतलब कि हमारा माइंड जो होगा वो एक तनाव और एक विस्फोटक का ही का, काम बन जाएगा, एक खतरनाक माइंड बन जाएगा। मतलब हम कुछ अच्छा नहीं कर पाएंगे, हम अच्छा सोच नहीं पाएंगे और हम क्या कर पाएंगे, हम अपनी जो हमारा जो एम होगा उस एम से भी क्या हो जाएंगे, भटक जाएंगे। पढ़ाई में मतलब इस तरह से जो होगा इस माध्यम से भी हम समझ सकते हैं। जैसे आप पढ़ रहे हो, ठीक है, और कि कोई भी राजनीतिक दल है जो आपसे कुछ भी आके, आप एक सामाजिक वर्ग हो मान लीजिए, सामाजिक कोई भी आपको राजनीतिक एक वर्ग है जो आपको एक चीज़ सिखा रहा है, भर रहा है आपको, किस तरह से बातें आपको बता रहा है किसी दूसरे के लिए, ठीक है, तो आप उसकी बातों में आ रहे हो, आपके अंदर तनाव की स्थिति पैदा हो रही है, विरोध भी उत्पन्न हो रहा है, खतरनाक भी आप हो रहे हो, विस्फोटक भी हो रहे हो, अपने मार्ग से आप भटक भी रहे हो, ठीक है, और अपना ही नुकसान आप कर रहे हो। तो हमें सोचना चाहिए कि हम इस तरह की किसी की मतलब बहकावे में या किसी की जो बातें हैं, राजनीतिक दल जो होता है उसके उसमें ना आए। हमें सिर्फ अपने एम पर ध्यान देना है, हमें सिर्फ अपनी पढ़ाई से ध्यान देना है, हमें किसी की मतलब उससे भटकना नहीं है और हमें उससे क्या होना है, अलग नहीं होना है, ठीक है। हमें सिर्फ अपने एम पे ध्यान देना है और हमें फूट का काम नहीं डालना है। लोग फूट का काम डाल देते हैं, जो राजनीतिक दल होते हैं वो फूट ही तो डालते हैं समाज में। क्या डालते हैं? फूट। जब वो टकराव पैदा होगा और उस टकराव से ही आपके अंदर फूट भी पड़ जाएगी, मतलब आप एक समाज सामाजिक फूट का शिकार बन जाओगे। और जब आप सामाजिक फूट का शिकार बन जाओगे तो आपसे कोई भी कार्य संभव नहीं हो पाएगा, मतलब आप एक बिल्कुल निम्न वर्ग के भी बन सकते हो। इसलिए ज़्यादा अच्छा है कि आप इस सब इस फूट का शिकार ना बने, ठीक है। तो ये मतलब होता है इसका। चलिए आगे बात कर लेते हैं, हम क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए यहाँ पे आपने पढ़ा कि इस टकराव के कारण कोई भी समाज फूट का शिकार बन जाता है। यदि राजनीतिक दल समाज में पाए जाने वाले विभाजनों के अनुसार राजनीति करने लगे तो इससे सामाजिक विभाजन राजनीतिक विभाजन में बदल जाता है, जिसके कारण देश की अखंड एकता को खतरा होने की संभावना हो जाती है। अब देखिए अगर हम देश की बात करें, देश हो गया, स्कूल हो गया और किसी तरह से, और मानिए मंदिर की बात ले लीजिए, मंदिर की चीज़ें हो गई, मंदिर में बहुत सारे लोग पूजन करने जाते हैं, स्कूल में बहुत सारे बच्चे पढ़ते हैं और जो देश है उसमें पूरा देश ही शामिल होता है। इस तरह की जो होती हैं यहाँ पे सभी में, जैसे बच्चों की अगर बात करें तो बच्चों में एक अखंड एकता पाई जाती है, मतलब एकता, सब एक दूसरे के मित्र होते हैं। लेकिन अगर वहीं पे कहीं पे राजनीतिक दल का कोई प्रभाव पड़ गया तो उन बच्चों में आपस में क्या होती है, फूट पड़ जाती है और उनकी एकता में भी खतरा उत्पन्न हो जाता है। तो इसी तरह से अगर आप किसी खतरे का शिकार हो रहे हो तो आप अभी संभल जाएं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं।
तो अखंड एकता को खतरा पैदा होने की संभावना हो जाती है, जिस तरह से देश हमारा खतरे में हो जाता है, जो कई देशों से हो चुका है, कई देशों में हो भी चुका है ये। यदि बुद्धिमत्ता से काम लिया जाए तो राजनीति सामाजिक एकता पैदा करने में भी सहायक हो सकती है। अगर वहीं पे हम अगर अपना माइंड प्रयोग करें तो अगर हम अपना माइंड प्रयोग करेंगे तो किसी के बहकावे में नहीं आएंगे या किसी की बात हम नहीं सुनेंगे, ठीक है। और हम एक राजनीति सामाजिक एकता पैदा करेंगे और उसमें सहायक भी हो सकते हैं। मतलब हम जो होंगे वो सभी से जुड़े रहेंगे और किसी से भी हमें फूट उत्पन्न नहीं होगी, ठीक है। तो राजनीतिक सामाजिक एकता पैदा करने में भी ये सहायक हो सकती है। चलिए आगे की बात करें। देखिए अगर दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, कहा गया है कि क्या कार्लोस तथा स्मिथ द्वारा, ये वैज्ञानिक थे हमारे, तो कार्लोस तथा स्मिथ द्वारा अमेरिकी समाज के आंतरिक मामलों को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर उठाना उचित था। अमेरिका में इन दोनों खिलाड़ियों के साथ क्या व्यवहार किया गया? देखिए ये जो थे एक वैज्ञानिक खिलाड़ी भी थे, ठीक है। तो कार्लोस स्मिथ एक खिलाड़ी थे, महान खिलाड़ी थे, जो एक वैज्ञानिक तौर पे खिलाड़ी थे, ठीक है। मतलब ये जो थे ये अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ द्वारा वो किए थे, ठीक है। मतलब इनकी जो भावनाएं थी वो किससे जुड़ी हुई थी? अंतर्राष्ट्रीय, मतलब पूरे देश से जुड़ी हुई थी, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं इस क्वेश्चन की। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ द्वारा कार्लोस और स्मिथ द्वारा राजनीतिक बयान देने को ओलंपिक भावना के विरुद्ध बताते हुए उन दोनों को दोषी घोषित किया तथा उनके पदक वापस ले लिए। नॉर्मन को भी इसी प्रकार की कीमत चुकानी पड़ी और उसे अगले ओलंपिक में ऑस्ट्रेलिया की टीम में नहीं लिया गया। परंतु इन फैसलों ने अमेरिका में बढ़ते नागरिक अधिकार आंदोलन के प्रति संसार का चयन आकर्षित करने में सफलता भी प्राप्त की। अमेरिका में बढ़ते नागरिक अधिकार आंदोलन के प्रति संसार का चयन आकर्षित करने में सफलता भी प्राप्त की। देखिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए कि प्रत्येक सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं होती। आपको ये स्पष्ट करना है कि प्रत्येक जो सामाजिक विभिन्नता होती है वो सामाजिक विभाजन का रूप नहीं होती है। मतलब हर जो विभिन्नता होती है वो सामाजिक विभाजन का रूप नहीं होती। कुछ ही जो विभिन्नताएं होती हैं जो मानसिक तौर पर होती हैं वही विभाजन का रूप लेती हैं, ठीक है। तो चलिए इसे हमें उदाहरण से स्पष्ट करना है। अगर बात करें क्वेश्चन की तो देखिए यहाँ पे बात करते हैं प्रत्येक सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं होती है, नहीं लेती। सामाजिक विभिन्नताएं लोगों के बीच बंटवारे का एक बड़ा कारण जो अवश्य होती हैं, जो सामाजिक विभिन्नताएं होती हैं वो लोगों के बीच बंटवारे का एक बड़ा कारण अवश्य होती हैं, लेकिन कई बार में विभिन्नताएं अलग-अलग तरह के लोगों के बीच पुल का काम भी करती हैं। विभिन्न सामाजिक समूहों के लोग अपने समूहों अपने समूहों की सीमाओं से हटकर भी समानताओं और असमानताओं का अनुभव करते हैं। कार्लोस और स्मिथ दोनों एफ्रो अमेरिकन थे, जबकि नामोन श्वेत था, परंतु इन तीनों में समानता भी थी। इन तीनों में क्या थी? समानता भी थी कि वे सभी नस्ल आधारित भेदभाव के विरुद्ध थे। वे क्या थे? सभी नस्ल आधारित भेदभाव के विरुद्ध थे। ठीक है, यहीं पे अगर फोर नंबर क्वेश्चन की बात करें तो क्या हम एक से अधिक सामाजिक समूहों के अंग बन सकते हैं? अगर बात करें क्वेश्चन की तो हम क्वेश्चन के बारे में पढ़ रहे हैं, क्या हम एक से अधिक सामाजिक समूहों के अंग बन सकते हैं? तो हाँ, हम एक से अधिक सामाजिक समूहों के अंग बन सकते हैं। एक धर्म को मानने वाले व्यक्ति स्वयं को एक ही समुदाय के सदस्य नहीं मानते, क्योंकि उनकी जाति और पंथ अलग होता है। यह भी संभव है कि अलग-अलग धर्म के अनुयायी होकर भी एक जाति वाले लोग स्वयं को एक दूसरे के निकट मानते हों, लेकिन एक ही परिवार के अमीर तथा गरीब, एक ही परिवार के अमीर तथा क्या गरीब ज़्यादा घनिष्ठ संबंध नहीं रख पाते, क्योंकि सभी अलग-अलग तरीके से सोचते, सोचने लगते हैं। इसलिए हम सबकी एक से ज़्यादा पहचान होती है, लोग भी एक से ज़्यादा सामाजिक समूहों के सदस्य हो सकते। वहीं पे अगला जो हमारा लघु उत्तरीय प्रश्न है उसकी बात करें, क्वेश्चन नंबर फाइव लिखा हुआ है, सामाजिक विभाजन की स्थिति क्यों पैदा होती है, वर्णन कीजिए। अगर हम बात करें सामाजिक विभाजन की तो उस स्थिति में पैदा होती है सामाजिक विभाजन जब कुछ सामाजिक अंतर दूसरी अनेक विभिन्नताओं के ऊपर हो जाते हैं। ठीक है, कुछ सामाजिक अंतर दूसरी अनेक विभिन्नताओं के ऊपर हो जाते हैं तो वहाँ पे सामाजिक विभाजन की स्थिति उत्पन्न होती है। जैसे अमेरिका में श्वेत तथा अश्वेत का अंतर एक प्रकार का सामाजिक विभाजन है। ठीक है, अमेरिका में श्वेत तथा अश्वेत का अंतर एक प्रकार का सामाजिक विभाजन है। हमारे देश में भी दलित प्राय गरीब और भूमिहीन हैं। हमारे देश में भी प्राय जो दलित हैं वो प्राय कैसे हैं, गरीब और भूमिहीन हैं। उन्हें भी प्राय भेदभाव तथा अन्याय का शिकार बनना पड़ता है। जब एक तरह का सामाजिक अंतर अन्य अंतरों से महत्वपूर्ण बन जाता है तथा लोगों को यह अनुभव होने लगता है कि वे दूसरे समुदाय के सदस्य हैं, तो इससे सामाजिक विभाजन की स्थिति बन जाती है। जब हमें ये अनुभव होने लगता है कि वे जो दूसरे समुदाय के सदस्य हैं तो इससे सामाजिक विभाजन की जो स्थिति होती है वो क्या होती है, बन जाती है। अगला क्वेश्चन हमारा सिक्स नंबर है, हमसे कहा गया है कि उत्तर आयरलैंड और नीदरलैंड ये दो देश हैं, ठीक है, उत्तर आयरलैंड और नीदरलैंड का उदाहरण देते हुए बताइए कि क्यों नीदरलैंड में तनाव नहीं होते और आयरलैंड में तनाव होते हैं, ये कारण देना है। तो देखिए अगर बात करें उत्तरी आयरलैंड की तो उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड दोनों ही ईसाई बाहुल देश हैं। कैसे देश हैं? ईसाई बाहुल, मतलब दोनों ही देशों में ईसाई लोग ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। बाहुल का मतलब बहुत से लोग रहते हैं, ईसाई लोग, ठीक है। तो ईसाई बाहुल देश है, यहाँ के नागरिक प्रोटेस्ट, ठीक है, प्रोटे प्रोटेस्ट और क्या लिखा हुआ है, आगे बात करते हैं। तो देखिए यहाँ के लोग प्रोटेस्टेंट और और कैथोलिक से बटे हुए हैं। उत्तरी आयरलैंड में वर्ग और धर्म के बीच गहरी समानता है। वहाँ का कैथोलिक समुदाय गरीब है, लंबे समय से उनके साथ भेदभाव हो रहा है। नीदरलैंड में वर्ग तथा धर्म वर्ग तथा धर्म के बीच ऐसा तालमेल दिखाया नहीं दिखाई नहीं देता। वहाँ प्रोटेस्टेंट तथा कैथोलिक दोनों अमीर तथा गरीब हैं। जो प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक लोग हैं वो दोनों अमीर भी हैं और गरीब होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम इसकी बात करें तो परिणाम स्वरूप उत्तरी आयरलैंड में कैथोलिक तथा प्रो प्रोटेस्टेंट के बीच टकराव तथा संघर्ष होते रहते हैं, परंतु नीदरलैंड जो हमारा देश है वहाँ ऐसा नहीं होता। जब सामाजिक विभिन्नताएं एक दूसरे से टकरा जाती हैं तो गहरा सामाजिक विभाजन हो जाता है, जहाँ से सामाजिक विभिन्नताएं एक साथ कई समूहों में विद्यमान होती हैं और वहाँ उन्हें संभालना आसान होता है।